कोरल रीफ यानी मूँगा चट्टानें कुदरत का अद्भुत कमाल और अनगिनत प्रजातियों का घर। इनमें रहने वाली मछलियाँ दुनिया भर में करीब एक अरब लोगों को फायदा पहुंचाती हैं, पर्यटन जैसे उद्योग के रूप में। गोवा का तटीय इलाका पर्यटकों और गोताखोरों का पसंदीदा ठिकाना है, लेकिन जलवायु परिवर्तन, प्रदूषण और अत्यधिक मछली पकड़े जाने से यह अनूठा परिवेश खतरे में है।
It is estimated that almost 50% to 60%, depending on who we speak to, uh, will say that 50 to 60% of corals worldwide have gone and they're not coming back.
एक अनुमान के मुताबिक दुनिया में करीब 50 से 60 फीसदी कोरल खत्म हो चुके हैं। वो वापस नहीं आ सकते। और सोचिए कि ये सब पिछले दशक में ही हुआ है, यानी ज़्यादा समय नहीं हुआ।
And this has happened in the last decade, which is not very long ago when you think about it, even in our lifetimes.
पूर्व बैंकर और गोताखोरी के शौकीन वेंकटेश चार्लू ये सब चुपचाप नहीं देख सकते थे, इसलिए उन्होंने अपने साथियों के साथ मिलकर कोस्टल इम्पैक्ट नाम का संगठन खड़ा किया।
But the thing is,
उनकी योजना है कि गोवा की सुरक्षित मूँगा चट्टानों के कुछ हिस्सों को सावधानी से हटाकर तट के पास ही समंदर में किसी और जगह फिर से लगाया जाए। समुद्री जीव विज्ञानियों की टीम और कई वॉलंटियर समंदर में उतरकर नए कोरलों के लिए एक तरह से नर्सरी तैयार करते हैं।
so the transplantation
ट्रांसप्लांटेशन की प्रक्रिया में एक प्रकार की खाली फैब्रिकेटिंग टेबलें लगाई जाती हैं।
tables like this, uh, tables which are empty, just a frame with two rows, where two rolls of tiles, which are one foot by one foot.
ये सिर्फ टेबल का फ्रेम है। टाइलों की दो कतारें लगी हैं, एक बाई एक फुट की। सबसे ऊपर की लाइन में छह टाइल और सबसे नीचे छह टाइल हैं।
So you have six tiles on the top row, six tiles on the and they sit in them, and we cable tie
इनमें कोरलों को रखा जाता है और हम उन्हें कसकर बाँध देते हैं ताकि वे सुरक्षित रहें।
them secure.
सारी तैयारी करने के बाद कोरलों को उनकी मूल जगह से उठाया जाता है।
So we get it to the site of the transplantation,
हम ट्रांसप्लांटेशन की जगह पर जाते हैं और कोरलों को पानी में डुबो दिया जाता है।
take out the pieces and cut them.
उनको काटना पड़ता है।
We need to cut corals which could be as thick as this.
वो इतने मोटे हो सकते हैं। इसके लिए हमें ऐसी कैंचियां चाहिए।
So we need these kind of shears. These are bone cutters, which are used by doctors, etc.
ये बोन कटर्स हैं जिनका इस्तेमाल डॉक्टर भी करते हैं। इनकी धार बहुत तेज़ है।
So these are very sharp.
हम उन्हें दो तीन सेंटीमीटर के पीसेस में काट लेते हैं।
So you trim those pieces into like two to three centimeters each.
एक खास तरह की गोंद से कोरल के चार टुकड़े हर एक टाइल से चिपका दिए जाते हैं। ये काम मेहनत वाला है और खर्चीला भी। वित्तीय मदद के लिए वेंकटेश ने सैलानियों और स्थानीय लोगों से संपर्क साधा।
We just said, let's uh, start the Adopt a Coral program.
हमने यही कहा, चलिए कोरल को गोद लेने का कार्यक्रम शुरू करते हैं।
And it's a one year uh, adoption period where we give them certificate of adoption, we give them the photograph of the coral fragment, we give them the sizes with a promise that we will give them fresh photographs at the end of the year with increased sizes.
इसकी एक साल की अवधि रहेगी। हम उन्हें सर्टिफिकेट देते हैं, कोरल के टुकड़े की तस्वीर देते हैं, आकार बताते हैं और वादा करते हैं कि साल के अंत में हम उन्हें कोरल की बढ़े हुए आकार वाली तस्वीरें लेकर देंगे।
So this is the form that
adoption programme Avantika Mishra जैसे लोगों के लिए है। सर्फिंग की शौकीन अवंतिका अक्सर अपना समय यहीं बिताती हैं। वो समंदर में गोताखोरी करना भी पसंद करती हैं। उन्होंने बदलाव अपनी आँखों से देखा है।
In five, six years of diving myself,
मैं पाँच छः साल से गोताखोरी कर रही हूँ। मैंने कोरल के रंग में गिरावट देखी है। दुख होता है।
and that hurts. I'm someone who's close to the water sports personally, so that's my community.
मैं वाटर स्पोर्ट्स से करीब से जुड़ी हूँ तो वो मेरी अपनी Community है।
That's the people to be with.
मैं उन्हीं लोगों के साथ हूँ।
Um, it's nice to be able to do something, a little bit.
अच्छा है कि कुछ कर पाने के काबिल हूँ, थोड़ा बहुत ही सही।
कोरलों को बचाने वालों के लिए एक एक रुपया अहम है और बात सिर्फ पैसों की ही नहीं है, उनका काम एक सतत संघर्ष है। मदर रीफ की तरह कोरल के छोटे छोटे टुकड़ों पर भी सख्त पर्यावरण की मार पड़ रही है। उससे कई समस्याएँ खड़ी हो रही हैं।
You have one which is overarching climate change, wherein uh, ocean temperatures are sort of heating up, temperatures are rising.
तीव्र होते जलवायु परिवर्तन के बीच महासागरों का तापमान भी बढ़ रहा है। स्थानीय स्तर पर भी दबाव डालने वाली चीज़ें हैं।
It's also the stressors that happen at the local level, pollution from effluents that run off.
प्रदूषण करने वाले तत्वों का रिसाव, उनका बह जाना। grand islands को देख लीजिए।
If you think of Grand Island, uh, there are all kinds of pollution.
वहाँ हर तरह का प्रदूषण है।
You know, there is uh, sediment that comes in.
गाद भर जाती है, बिल्कुल पास ही बंदरगाह है।
There's a port very close, uh, very nearby. There's sediment from the rivers.
नदियों की गाद आ जाती है।
But then there are also other forms of pollution that are increasing over time.
plastic प्रदूषण का कोरलों पर बुरा असर पड़ता है, चाहे वो आपकी सनस्क्रीन क्यों ना हो, जिसे आप अपने शरीर पर लगाते हैं।
Plastic pollution, apparently the sunscreen that you wear on your body can negatively impact the reef.
कोरलों को समुद्री खरपतवार से बचाने वाली मछलियाँ भी कम हो रही हैं, क्योंकि वो पर्यावरणीय बदहाली से जूझ रही हैं। जो मछलियाँ बच जाती हैं उनमें से बहुत सारी मछुआरे निकाल ले जाते हैं, जैसे कि यहाँ बानिया तट पर कोरल फार्मिंग से मछुआरों की परेशानियाँ बढ़ने लगी हैं।
अभी फिशिंग पे क्या है, थोड़े लोग बोलते हैं वहाँ आइलैंड पे वहाँ नेट डालना नहीं, ये आइलैंड पे नेट डालना नहीं। हमारा पेट वहीं है। जब हम कहीं दूर जाते हैं तो मछली नहीं मिलती, एक दिन मिलते हैं, दो दिन मिलते हैं। यहाँ क्या है, थोड़ी बहुत कुछ मिलती है तो हमारा गुजारा चल जाता है, अपनी फैमिली को पाल सकते हैं। और ऐसी परिस्थिति हो गई सर।
समस्या ये है कि मछुआरे लंगर डालकर मूंगों को और नुकसान पहुंचाते हैं।
we are trying to develop a lot of initiatives with them.
हम उनके साथ मिलकर कई योजनाएँ बना रहे हैं। एक तरह से इसके बुनियादी भागीदार वही हैं।
That because they are one of the primary stakeholders, we want to get more involved.
हम उन्हें इसमें ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करना चाहते हैं।
And they need to understand and realize that what we are doing is for their So we will need definitely all their support.
उन्हें समझना होगा हम जो कर रहे हैं वो उनके फ़ायदे के लिए है, तो हमें भी यकीनन उनका साथ चाहिए।
सरकार यहाँ एक समुद्री रिजर्व बनाना चाहती है, लेकिन मछुआरे उसके विरोध में हैं। वेंकटेश मछुआरों को एक संतुलित समुद्री इकोसिस्टम की अहमियत के बारे में समझाते हैं। पानी में लंगर डालने की बजाय अब वो नाव बांधने के लिए बोई इस्तेमाल करते हैं। वेंकटेश आगे चलकर कोरल की टाइलों से कृत्रिम मूंगे बनाएँगे। इनमें मछलियों को ठिकाना मिलेगा।
So it's an octagon.
ये एक ऑक्टागन है। हमारे पास टाइल का फ्रेम है, टाइल और टाइल। हमने इसे लहर की तरह बनाया है। हर साइड से काफ़ी जगह है, खाली खुली जगह। मछलियाँ आ जा सकती हैं और घर बना सकती हैं अपना। कोई खतरा दिखा तो उस ढांचे के अंदर जाकर रह सकती हैं।
For example, they would go inside that structure.
अभी तक वेंकटेश और उनकी टीम ने कोरल के 500 से ज़्यादा टुकड़े फिर से लगाए हैं। कुछ दिन पहले ही शुरुआती पाँच कृत्रिम मूँगे समंदर में डाल दिए गए। इसके बाद और डाले जाएँगे। लेकिन ये मुश्किल काम है क्योंकि महासागर बहुत विशाल है और दुनिया भर में बड़े पैमाने पर कोरल बर्बाद हो रहे हैं। अवंतिका कहती हैं कि ये काम बहुत अहम है।
Because I think it's
मुझे लगता है इसका सही असर पड़ेगा। जब आप लोगों को ये एहसास कराते हैं कि उनके पास कुछ ऐसा है जिसे वो गंवा देंगे तो उन्हें ज़्यादा चोट पहुँचती है।
when you make people feel like they own something, it hurts that much more.
आज ये बात पूरी दुनिया में महसूस की जा रही है। पिछले तीन दशकों में पृथ्वी ने छिछले पानी के अपने करीब आधे मूँगे गंवा दिए हैं।